नमस्कार, Navtej TV में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी। खबरों को विस्तार से जानेंगे। लोकसभा महासंग्राम 2024 में कांग्रेस पार्टी और आला कमान प्रधानमंत्री मोदी के 400 पार वाले नारे को रोकने के लिए देश भर में जमीन तलाश रहे हैं। इतना ही नहीं बल्कि सबसे पहले कांग्रेस के आला कमान प्रदेश प्रभारी रंधावा, गहलोत, डोटासरा और टीकाराम जूली के सहारे राजस्थान में 25 सीटों पर फतेह करने के लिए जोर आजमाइश में लगे हुए हैं। इतना सब कुछ होने के बाद इससे अलग राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा धौलपुर में प्रवेश कर चुकी है। वहीं पायलट और गहलोत एक सुर में राजस्थान के मुखिया भजनलाल पर जमकर बरस रहे हैं और सीएम के पूर्वी राजस्थान के दौरे को लेकर सवाल भी खड़े कर रहे हैं। वहीं कांग्रेस अब मुखर होकर न्याय यात्रा के जरिए भजनलाल सरकार को कोस रही है। इन तस्वीरों के अलावा डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने भजन सरकार पर सवालिया निशान भी लगा दिया और कहा कि ईआरसीपी समझौता सिर्फ काल्पनिक है, जो समझौता ईआरसीपी पर हुआ है वो प्रदेश की जनता को बताएं और दिखाएं। वहीं अब देखना होगा कि क्या न्याय यात्रा के जरिए राहुल की सेना मोदी के 400 पार वाले मिशन को रोक सकती है और राजस्थान में मिशन 25 पर कांग्रेस कैसे फतेह करेगी।
अरे पहले वो एमओयू तो दिखा दो हमारे को, जो एमओयू साइन किया है, कितना पानी हमारे प्रदेश को मिलेगा, जितना हम लोग चाहते थे, जितना हमको वादा किया गया था, क्या उतना पानी सिंचाई के लिए, पीने के लिए, इंडस्ट्री को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अभी तक सिर्फ भाषण हो रहे हैं, धन्यवाद दिया जा रहा है, लेकिन जो हस्ताक्षर किए हैं उस दस्तावेज पे, सदन में पहली बार उस एमओयू पे चर्चा हो रही है जिस एमओयू को सदन में रखा ही नहीं गया। हमें आज तक नहीं पता कि क्या बंटवारा किया गया है। मैं इतना ही चाहता हूं कि राजस्थान के हितों के साथ कोई समझौता ना किया जाए और जितना हम लोगों को उम्मीद थी कम से कम उतना पानी हमको उपलब्ध किया जाए। अब चुनाव आ रहे हैं तो यात्रा निकल रही है, धन्यवाद की, स्वागत की, लेकिन जनता बताएगी। मुझे पूरा विश्वास है कांग्रेस पार्टी का परफॉर्मेंस पहले से बहुत बेहतर रहेगा और राजस्थान में कांग्रेस पार्टी जीतेगी।
इन्हीं तमाम मुद्दों पर आज होगी चर्चा। मेरे साथ न्यूज रूम से लाइव जुड़े हैं मेरे सहयोगी सुरेंद्र सोनी। सुरेंद्र जी, आपसे समझना चाहेंगे कि आज राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा धौलपुर में प्रवेश करेगी। पूर्वी राजस्थान के तीन लोकसभा सीटों पर कांग्रेस का निशाना रहेगा। कितनी असरदार होगी ये यात्रा कांग्रेस के लिए?
देखिए प्रियंका, लगातार राहुल गांधी जो है वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में अपनी पूरी शक्ति, ताकत और शक्ति प्रदर्शन दिखा रहे हैं और आज राहुल गांधी की जो है वो यात्रा धौलपुर में प्रवेश कर चुकी है और इसी यात्रा के जरिए जो है वो राहुल गांधी जो है वो शक्ति प्रदर्शन करना चाहते हैं। इसीलिए मुझे कुछ याद आता है कि कांटों से गुजर जाता हूं दामन को बचाकर, फूलों की सियासत से मैं बेगाना नहीं। देखिए, अब राहुल गांधी जो है वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए पर किस तरीके से धौलपुर की जमीन से ललकार कर रहे हैं, राजस्थान की बीजेपी सरकार को आड़े हाथ ले रहे हैं। और इसी के साथ साथ अब देखिए कि इस वक्त जो है वो पूरा कांग्रेस का कुनबा जो है वो एक बैनर तले आने का प्रयास कर रहा है प्रियंका। लेकिन यहां पर देखिए कि अशोक गहलोत और सचिन पायलट, सचिन पायलट जो है वो छत्तीसगढ़ से यहां पहुंचे हैं और अशोक गहलोत भी जो है वो जयपुर से जो है वो धौलपुर पहुंचे। देखिए, दोनों नेताओं ने एक स्वर में, एक लय में जो है वो भजन सरकार को आड़े हाथ लिया। और सबसे खास बात की यहां पर सचिन पायलट ने जिस तरीके से पूर्व में अगर मैं बात करूं तो कांग्रेस जो है वो राम को भी काल्पनिक बता रही थी, राम सेतु को भी काल्पनिक बता रही थी, और जब पुलवामा अटैक हुआ उस पर भी कहीं ना कहीं सवालिया निशान खड़े किए थे, और जब मोदी के नेतृत्व में एयर स्ट्राइक हुआ था तब भी लगातार कांग्रेस जो है वो सबूत मांग रही थी। एक बार फिर से वही सबूतों का सिलसिला राजस्थान में भी कहीं ना कहीं ये जिन्न निकलता हुआ नजर आया। और सचिन पायलट ने जो है वो सीएम मुखिया पर सवालिया निशान खड़े करते हुए कहा कि ईआरसीपी का अगर समझौता मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में हुआ है तो वो उस एमओयू को दिखाएं कि कितने आ, पानी पर जो है वो एमओयू हुआ है, कितना लीटर पानी राजस्थान को मिलेगा, इससे कितने जिले प्रभावित होंगे, राजस्थान की जनता को वो एमओयू दिखाया जाए, बताया जाए। अब देखिए यहां पर किस तरीके से सचिन पायलट ने टर्निंग पॉइंट लिया है।
बिल्कुल बिल्कुल सुरेंद्र जी, आपसे समझना चाहेंगे कि आपने ये जो सचिन पायलट का जिक्र किया है, छत्तीसगढ़ से कांग्रेस के प्रभारी सचिन पायलट अब धौलपुर पहुंच चुके हैं, क्या आपको लगता है कि इस न्याय यात्रा के जरिए कांग्रेस के लिए न्याय हो पाएगा?
ये देखिए प्रियंका, बात न्याय की नहीं है, बात है इस वक्त की शक्ति प्रदर्शन की। अब कांग्रेस के पास कोई मुद्दे नहीं है, कांग्रेस के पास सिर्फ एक मुद्दा था, राहुल गांधी की न्याय यात्रा। अब देखिए कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा में अगर सबसे ज़्यादा कांग्रेस के अगर युवा अगर वहां पहुंच रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक चेहरे की वजह से, वो है सचिन पायलट। अब आप देखिए अभिमन्यु पुनिया की बात कर लीजिए, यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं। इसके अलावा आप अभिषेक चौधरी जो झोटवाड़ा से प्रत्याशी रह चुके हैं, एनएसयूआई प्रदेश अध्यक्ष विनोद जाखड़ की बात कर लो, या फिर अभी हाल ही में जो है वो कांग्रेस में शामिल हुए निर्मल चौधरी। ये एक युवा संगठन देखिए आप, धीरे धीरे कांग्रेस के अंदर एक युवा संगठन का एक कैडर तैयार किया जा रहा है और निश्चित तौर पर यह कैडर जो है वो सचिन पायलट के नेतृत्व में, देखिए अभी हाल फिलहाल जो है वो दूर की दृष्टि तक या दूर तक मिसाइल अगर कोई मार कर सकती है राजस्थान में 25 सीटों पर, तो वो है सिर्फ और सिर्फ सचिन पायलट। अब धीरे धीरे कहते थे कि सियासत के जादूगर कहे जाते हैं अशोक गहलोत, लेकिन अब वो धीरे धीरे जो जादूगर वाली जो बात है वो प्रियंका धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही है, ऐसी कुछ तस्वीरें भी नजर आ रही है।
सुरेंद्र जी, आप बार बार ये जो जिक्र कर रहे हैं सचिन पायलट का, क्या ये मान लिया जाए कि लोकसभा चुनाव के दौरान राजस्थान में कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये कमान सचिन पायलट को दी जा सकती है?
देखिए चंदा, ये राजनीतिक में सिर्फ कयास लगाए जा सकते हैं, उपापोह की स्थिति यहां पर बनती है। देखिए यह बात हम नहीं कह रहे हैं, ये बात आला कमान भी अच्छे से समझ चुका है और उसके साथ साथ राजस्थान प्रदेश प्रभारी रंधावा भी अच्छे से समझ चुके हैं, टीकाराम जूली भी अच्छे से समझ चुके हैं। यानी कि राजस्थान कांग्रेस का वो कार्यकर्ता या वो पदाधिकारी अच्छे से समझ चुका है कि सचिन पायलट ही एक ऐसा रामबाण कांग्रेस के लिए संजीवनी बूटी बन सकते हैं कि सचिन पायलट के दम पर जो है वो राजस्थान में अगर कांग्रेस एक दो सीटों पर अगर विजय फतह अगर पाती है तो इसका सूत्रधार सचिन पायलट ही होगा। देखिए आज की तारीख में युवा जो है वो धीरे धीरे अशोक गहलोत से दूर होता जा रहा है, क्योंकि अशोक गहलोत ने जब जब भी राजस्थान में अपने सियासी पासे फेंके हैं तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं एक बड़ा भूचाल आया है। लेकिन अब कुल मिलाकर के देखिए कि युवा पीढ़ी, अब मैं विनोद जाखड़ की मैंने बात की है, अभिमन्यु पुनिया की मैंने बात की है, निर्मल चौधरी की मैंने बात की है, अभिषेक चौधरी की मैंने बात की है, तो ये एक ऐसे नाम हैं जो कहीं ना कहीं एक अच्छा दमखम भी रख रहे हैं। अब देखिए कि आ, राहुल गांधी की यात्रा में देखिए कि अखिलेश यादव भी नजर आ रहे हैं, यानी कि अखिलेश भी अब जो है वो राहुल गांधी की न्याय यात्रा के जरिए राजस्थान में अपने पांव जमाना चाहते हैं। उनको पता है कि युवाओं को साधने का एक ये बेहतर तरीका हो सकता है। लेकिन अब यहां पर किन मुद्दों पर बात होगी, किन विषय पर बात होगी, क्या यहां पर न्याय यात्रा को लेकर के क्या महंगाई महंगाई का मुद्दा होगा, क्या पेट्रोल डीजल के दाम कम करने का मुद्दा होगा, अपराध का मुद्दा होगा।
तमाम मुद्दे अब देखने वाली बात होगी कि क्या कांग्रेस के लिए संजीवनी बूटी लेकर आएगी या नहीं। धन्यवाद इस तमाम चर्चा के लिए आप हमारे साथ जुड़े और तमाम जानकारी आपने हमारे दर्शकों के साथ साझा की। अगली खबर की ओर रुख करेंगे। लोकसभा चुनाव के पहले बसपा के अंबेडकर नगर से सांसद रितेश पांडे ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उनके पार्टी छोड़ने की बातें काफी समय से हो रही थी। इस्तीफे के बाद उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। आज बीजेपी मुख्यालय में उन्होंने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की मौजूदगी में बीजेपी ज्वाइन की। उनके इस्तीफा देने के पहले ही ऐसी अटकलें लग रही थी कि वो बीजेपी में जा सकते हैं।